हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पर स्वागत है। तो friends, RRB NTPC revise result out. जी हाँ friends, RRB NTPC revise result out, seven lakh six thousand plus candidates qualified. जी हाँ फ्रेंड्स, मैं आपसे लगातार कह रहा था कि बीस बीस गुना कैंडिडेट्स बुलाए जाएंगे, ठीक है। अब जोन वाइज कितने कैंडिडेट्स है ये देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैं आप लोग से बहुत पहले से कह रहा था कि मतलब रिजल्ट जो है प्रिपेयर हो चुका है, बस रिलीज़ नहीं किया जा रहा है क्योंकि लोग रिलीज़ अभी नहीं करेंगे। अभी लोग सिचुएशन देख रहे हैं, अभी चार मार्च का जो स्टेटस आएगा उसके बाद ही कुछ करेंगे। तो यहाँ ऐसा ही कुछ हुआ है फ्रेंड्स, ठीक है। अभी क्या है, आपका जो रिजल्ट है रिलीज़ नहीं किया गया है, बिल्कुल अनऑफिशियल डेटा मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि कितने कैंडिडेट्स क्वालिफाइड हुए हैं और किस जोन से कितने कैंडिडेट्स क्वालिफाइड हुए, मतलब जोन वाइज भी मैं आपको बताने वाला हूँ, जिससे आप हंड्रेड परसेंट कन्फर्म हो जाएंगे कि आप सी बी टी टू के लिए क्वालिफाइड हुए हैं कि नहीं हुए हैं। आप अपना लिस्ट में चेक कर सकते हैं कि आप इसमें हैं कि नहीं है। अब कैसे आपको लिस्ट चेक करना है मैं सब कुछ बताऊंगा, ये बिल्कुल अनऑफिशियल मैं बार बार कह रहा हूं, ठीक है। ऑफिशियल अभी नहीं आया है, ऑफिशियल अभी आएगा भी नहीं, लेकिन बिल्कुल यही रिजल्ट रहने वाला है, इसमें कोई डाउट नहीं है। आपको मालूम होगा जब रिजल्ट पर स्टे नहीं लगा था तभी मैं आपको बता दिया था कि रिजल्ट पर काम होना स्टार्ट हो गया है, यानी रिजल्ट बढ़ना स्टार्ट हो गया, रिवाइज रिजल्ट बढ़ना स्टार्ट हो गया है। और जब रिजल्ट पर स्टे लग गया उसके कुछ ही दिन बाद मैं आपसे बोल दिया था कि आपका रिवाइज रिजल्ट प्रिपेयर भी हो चुका है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे दिखाने वाला हूँ फ्रेंड्स कैसे कैसे मैं यहाँ बोला हूँ कि सात लाख छः हज़ार प्लस कैंडिडेट्स है, तो मैं सब कुछ आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। तो ये देखते हैं फ्रेंड्स, आपको मालूम होगा कितनी वैकेंसी थी, ठीक है। जब नोटिफिकेशन आया था RRB NTPC का तो उस टाइम जो था यूआर का जो वैकेंसी था पंद्रह हज़ार एक सौ ग्यारह था, लेकिन जब रिवाइज हुआ बारह जनवरी को तो पंद्रह हज़ार एक सौ इकतालीस हुआ यूआर का, और एससी का इक्यावन सौ उन्नीस था, फिर इक्यावन सौ तीस हो गया है, ठीक है। एसटी का आपका सत्ताईस सौ अड़सठ था, फिर सत्ताईस सौ तिहत्तर हो गया है। ओबीसी का जो है छियासी सौ संतानवे था, फिर सतासी सौ सत्रह हो गया है। ऐसे ईडब्ल्यूएस का पैंतीस सौ तीन था तो पैंतीस सौ दस हो गया है। टोटल जो था पैंतीस हज़ार दो सौ आठ था तो पैंतीस हज़ार <coughs> दो सौ इक्यासी हो गया है। पहले पैंतीस हज़ार दो सौ सतहत्तर हुआ था, फिर पैंतीस हज़ार दो सौ इक्यासी, चार पोस्ट और बाद में बढ़ गए थे, ठीक है। एक्स सर्विसमैन का फ्रेंड्स तैंतीस सौ साठ था तो पैंतीस सौ उनतालीस हो गया है। वी आई का तीन सौ दो था तो तीन सौ दो ही है। एच आई का चार सौ चालीस था, चार सौ चालीस ही है। एल डी का चार सौ इक्यानवे था, चार सौ नवासी हो गया, दो घट गया है, ठीक है। एम डी का तीन सौ चालीस था तो तीन सौ चालीस ही है। मैं आपको बता रहा हूँ, एक रैंक लिस्ट की बात करूंगा। रैंक लिस्ट से आप पता कर सकते हैं कि आप क्वालिफाई किए हैं कि नहीं किए, क्योंकि अभी आप कहेंगे ना कि इतने कैंडिडेट से कैसे पता चलेगा मैं इस कैंडिडेट में हूँ, इस लिस्ट में हूँ कि नहीं हूँ। तो फ्रेंड्स आप लोग रैंक लिस्ट से पता कर सकते हैं। रैंक लिस्ट में सब कुछ मेंशन रहता है कि कितने मार्क्स वाले का कितना रैंक बना हुआ है। आप रैंक लिस्ट से सब कुछ क्लियर कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम बात करते हैं सबसे पहले अहमदाबाद का देख सकते हैं। यहाँ पे अहमदाबाद में देख रहे हैं कितनी वैकेंसी है, एक हज़ार चौबीस है। तो अगर एक हज़ार चौबीस का आप बीस गुना करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, आप खुद सोच लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे कह सकते हैं कि बीस हज़ार से ऊपर जो है यहाँ पे आने वाला है और मतलब जो नंबर ऑफ कैंडिडेट्स यहाँ होने वाले हैं, क्योंकि एक हज़ार डायरेक्टली मान चौबीस और इग्नोर कर दें तो एक हज़ार चौबीस को हम में से अब केवल एक हज़ार को हम काउंट करें और बीस से मल्टीप्लाई करें तो बीस हज़ार, ठीक है। तो जब यहाँ बीस हज़ार आप समझ रहे हैं, अब बीस बीस गुणे चार सौ कर दें चार सौ अस्सी, तो यानी कि बीस हज़ार चार सौ अस्सी यहाँ पे हो रहे हैं, ठीक। जब बीस हज़ार चार सौ अस्सी कैंडिडेट्स यहाँ पे आएंगे तो अब आप सोचेंगे कि बीस हज़ार चार सौ अस्सी में से मेरा नाम कैसे आएगा, मेरा नंबर कैसे आएगा। और मैं बता दूँ फ्रेंड्स, चार सौ अस्सी नहीं रहेंगे, इससे एक दो अधिक रहेंगे, क्योंकि जो लास्ट कट ऑफ जब बनता है ना तो उसमें कई लोग सेम नंबर पे आ जाते हैं, तो अगर बीस गुना कंप्लीट हो जाता है तो भी उन्हें वो बाहर नहीं कर सकते हैं। उसमें लिखा रहता है कि इतने एक्स्ट्रा कैंडिडेट्स हैं, कोई भी रिजल्ट उसमें स्टार लगा बोल देते हैं कि एक्स्ट्रा कैंडिडेट्स हैं और उन्हें उनको लेना ही पड़ता है, चाहे प्री रिजल्ट हो चाहे फाइनल रिजल्ट हो, कोई रिजल्ट हो, उन्हें उतना लेना ही पड़ेगा। मतलब फाइनल में क्या होता है, बाद में तो बाहर ही कर देंगे, मेरिट बनेगा तो वहाँ पे फिर लास्ट में चेक किया जाता है डेट ऑफ बर्थ से, फिर आपका सब्जेक्ट वगैरह से सब्जेक्ट किस, किसका कितना मार्क्स है। लेकिन नहीं प्री रिजल्ट है तो यहाँ पे जो एक्स्ट्रा कैंडिडेट्स आएंगे सेम कट ऑफ पे उनको लेना ही पड़ेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो यहाँ पे अहमदाबाद में फ्रेंड्स अब मान लीजिए बीस हज़ार चार सौ अस्सी कैंडिडेट्स क्वालिफाई करने वाले हैं। अजमेर में भी ऐसे सोच लीजिए आप लगभग चौंतीस हज़ार पैंतीस हज़ार क्वालिफाई करने वाले हैं, ठीक है। तो इसमें भी आप आसानी से आ सकते हैं। ऐसे ही इलाहाबाद में लगभग अस्सी हज़ार से ऊपर क्वालिफाई करने वाले हैं। और रैंक लिस्ट में बताऊंगा कहां से आपको चेक करना है, कैसे आपको पता चलेगा कि आप क्वालिफाइड है कि नहीं है। बैंगलोर में मान लीजिए फ्रेंड्स आपका कितने क्वालिफाई करेंगे, लगभग लगभग कह सकते हैं लगभग लगभग पचास हज़ार के आसपास क्वालिफाई कर लेंगे, अड़तालीस उनचास हज़ार। तो वो आप वहाँ पे आप मतलब सेफ हो सकते हैं जब ऐसे कट ऑफ गिरेगा तो। अब कट ऑफ की बात है फ्रेंड्स, तो कट ऑफ मैं कई जोन का ला ही चुका हूँ, धीरे धीरे मैं और वीडियो लाते जाऊँगा। आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं किस जोन कट ऑफ चाहते हैं, ताकि और कन्फर्मेशन आपको मिल जाए कि आप क्वालिफाइड हैं कि नहीं है। क्योंकि आप लोग बार बार डाउट में रहते हैं, पूछते हैं मेरा क्या होगा मेरा क्या होगा, जबकि मैं बता चुका हूँ फ्रेंड्स कट ऑफ जरूर डाउन होगा, रिजल्ट जरूर रिवाइज होगा, रिवाइज होगा कि रिवाइज हो चुका है बस रिलीज नहीं हुआ है, वो रिलीज हो जाएगा, ठीक है। तो बैंगलोर का फ्रेंड्स मैं बताया जैसे कि मान के चलिए आपका जो है लगभग उनचास हज़ार कैंडिडेट्स क्वालिफाइड करेंगे, भोपाल के लगभग जो है बीस हज़ार कैंडिडेट्स क्वालिफाइड करेंगे, भुवनेश्वर के लगभग दस हज़ार कैंडिडेट्स क्वालिफाइड करेंगे, बिलासपुर में लगभग कह सकते हैं कि लगभग लगभग जो कह सकते हैं चौबीस हज़ार कैंडिडेट्स क्वालिफाइड करेंगे। चंडीगढ़ में कह सकते हैं कि आपका जो है लगभग अड़तालीस हज़ार कैंडिडेट्स जो है क्वालिफाइड करने वाले हैं। और ऐसे अड़तालीस हज़ार क्या ये आपका हो जाएगा लगभग पचास हज़ार यहाँ भी हो जाएगा, ठीक है। दो हज़ार है, बीस से गुणा करेंगे चालीस हज़ार हो जाएगा, तो लगभग बैंगलोर की तरह यहाँ भी लगभग पचास हज़ार हो जाएंगे। बैंगलोर से अधिक ही है यहाँ पे, बैंगलोर में चौबीस सौ सत्तर है, चंडीगढ़ में चौबीस सौ तिरासी है, तो यहाँ भी लगभग पचास हज़ार कैंडिडेट्स क्वालिफाइड कर जाएंगे। और चेन्नई में लगभग चौवन हज़ार कैंडिडेट्स क्वालिफाइड कर जाएंगे। गोरखपुर में लगभग कह सकते हैं कि छब्बीस हज़ार कैंडिडेट्स क्वालिफाइड करेंगे, ठीक है, छब्बीस हज़ार कैंडिडेट्स क्वालिफाइड करेंगे। बहुत बड़ी बात है फ्रेंड्स, इसमें बहुत से लोग आ जाएंगे जो लोग अभी इस लिस्ट में नहीं आए हैं। गुवाहाटी में फ्रेंड्स कह सकते हैं कि लगभग लगभग सत्रह हज़ार कैंडिडेट्स क्वालिफाइड कर जाएंगे। सत्रह हज़ार भी कैंडिडेट्स कम नहीं होते हैं। ऐसे ही जम्मू में कह सकते हैं अट्ठारह हज़ार कैंडिडेट्स क्वालिफाइड कर जाएंगे। कोलकाता में कह सकते हैं फ्रेंड्स कि आपके लगभग साठ हज़ार कैंडिडेट्स क्वालिफाइड कर जाएंगे। साठ हज़ार से ऊपर ही लगभग आ जाएंगे, इकसठ हज़ार के आसपास आ जाएंगे। मालदा में कह सकते हैं बीस हज़ार कैंडिडेट्स क्वालिफाइड कर जाएंगे। मुंबई में है बहुत अच्छा कैंडिडेट्स क्वालिफाइड करेंगे यहाँ पे, क्योंकि सीट यहाँ पे अधिक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लगभग लगभग सत्तर बहत्तर कैंडिडेट्स क्वालिफाइड करेंगे। सत्तर बहत्तर कैंडिडेट्स कम नहीं होते हैं फ्रेंड्स। और भी देख लेते हैं, मुजफ्फरपुर देख लीजिए, मुजफ्फरपुर में सीट काफ़ी कम रहता है, लेकिन यहाँ पे कट ऑफ भी काफ़ी कम रहता है हमेशा, ठीक है। सीट कम रहता है, कम फॉर्म पड़ते हैं, इसलिए कट ऑफ कम जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लगभग सात हज़ार कैंडिडेट्स क्वालिफाइड कर सकते हैं। पटना में जो है लगभग बीस हज़ार कैंडिडेट्स क्वालिफाइड करेंगे। और फिर रांची में जो है आपका लगभग छब्बीस हज़ार कैंडिडेट्स क्वालिफाई करेंगे। सिकंदराबाद में भी अच्छे खासे पोस्ट हैं, तो यहाँ पे कह सकते हैं कि लगभग बासठ तिरसठ हज़ार मतलब कैंडिडेट्स जो है उससे ऊपर ही कैंडिडेट्स क्वालिफाइड करेंगे। आप ट्वेंटी से मल्टीप्लाई कर लीजिए, ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करने के बाद क्या होता है, उससे कम नहीं हो सकता, उससे अधिक एक दो रहेंगे, क्योंकि जो सेम नंबर पर रहेंगे उनको भी मौका मिलता है। सिलीगुड़ी में चार सौ तिरालीस पोस्ट है, तो कह सकते हैं लगभग लगभग कि नौ हज़ार कैंडिडेट्स क्वालिफाइड करेंगे। त्रिवेंद्रम में लगभग लगभग अट्ठारह हज़ार कैंडिडेट्स क्वालिफाइड करेंगे, यानी पैंतीस हज़ार दो सौ इक्यासी है, तो यानी कि सात लाख छः हज़ार से ऊपर ही कैंडिडेट्स क्वालिफाइड करेंगे। मल्टीप्लाई करेंगे तो सात लाख पाँच हज़ार कुछ आएंगे, लेकिन वो मान के चलिए जो एक्स्ट्रा पे लास्ट पर कट ऑफ पे जो बच जाते हैं उसमें सौ दो सौ एक्स्ट्रा ऐड हो ही जाते हैं हर हाल में, यानी कि टोटल कैंडिडेट सात लाख छः हज़ार के आसपास हो जाएंगे, उसके ऊपर मतलब हो जाएंगे, उससे कम नहीं रहने वाले हैं। अब जो मैं बात कर रहा था रैंक लिस्ट का, कैसे आप लोग रैंक लिस्ट पता करेंगे, तो मैं बता दूं फ्रेंड्स, कोई भी एग्जाम होता है, जब कोई भी रिजल्ट होता है, तो बहुत सी प्राइवेट साइट्स होती हैं जो रैंक लिस्ट जारी करती हैं आपके मार्क्स के अकॉर्डिंग। तो आप वहाँ पर चेक कर सकते हैं कि आपका रैंक कितना है। जैसे क्यू मैथ्स भी रिलीज़ करता है, टेक्स्ट बुक भी रिलीज़ करता है, बहुत से ऐसे साइट्स है, बहुत से ऐसे कोचिंग इंस्टीट्यूट हैं जो आपके रैंक लिस्ट जारी करते हैं। वहाँ से आप पता कर सकते हैं कि आपका कितना रैंक आ रहा है, आपका इतना रैंक आ रहा है नहीं आ रहा है, चाहे ऑल इंडिया रैंक बनाए हो वो लोग, चाहे आरआरबी वाइज रैंक बनाए हो, कहीं भी बनाए हो, अगर इतने रैंक के अंदर आप आ रहे हैं तो आप हंड्रेड परसेंट क्वालिफाइड है, इसमें कोई डाउट नहीं है, और आप CBT 2 के लिए एलिजिबल हो चुके हैं, ठीक है। लेकिन मैं बता दूं फ्रेंड्स, रिजल्ट अभी रिलीज होने वाला नहीं है, मैं आपको कई बार बता चुका हूं। ये रिजल्ट जो है अगर 25 मार्च तक हो गया तो ठीक है, अदरवाइज और भी लेट हो सकता है, क्योंकि आपको मालूम है CBT 2 जो है जून में होने वाला है। CBT 2 जून से पहले नहीं होगा तो हो सकता है लोग रिजल्ट को भी रोक दें। तो अभी कुछ भी हो सकता है फ्रेंड्स, लेकिन जो रिजल्ट है बिल्कुल यही रहने वाला है, इसमें कोई डाउट नहीं है, कोई चेंज यहाँ पे नहीं होने वाला है, ठीक है फ्रेंड्स। अब तक के लिए बहुत बड़ी खबर थी ये, आप लोग लगातार परेशान थे कैसे क्वालिफाइड होंगे, कितने क्वालिफाइड होंगे, मैं कई बार बता चुका था, बट डेटा के साथ नहीं आया था, इसलिए आप लोग कन्फ्यूजन में थे, लेकिन अब डेटा आपके सामने आ चुका है फ्रेंड्स, तो अब कोई कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो अभी के लिए बस इतना ही। Thank you. जय हिंद, जय भारत।